कोशन में बोला है कि what is the faulty weight used by your dishonest shopkeeper instead of original weight of 1 kg कि उसको 25% का profit हो जाए अच्छा 25% के profit का मतलब क्या हुआ कि जो 4 का समान है उसको 5 में बेच दे तो 4 के समान को 5 में बेच रहा है अच्छा उसे पैसा कितना मिलेगा तो जो weighing machine जितना दिखाएगा उतना ही पैसा मिलेगा तो उस भाई को चाहिए 1 kg का पैसा मतलब 1000 ग्राम का पैसा चाहिए तो 5 का value कितना होगा 1000 तो 1 का value कितना होगा 200 अभी 4 का उसके पास समान जाएगा तो 4 का value कितना होजएगा 200 मल्किप्लाई कर दिजिए 800 इसका मतलब क्या हुआ 800 ग्राम उसको मेजर करना है जब weighing machine दिखाएगा 1000 ग्राम कोश्चन का सही आंसर होगा option number 3 उमीद है चीज़े आपको समझ में आ गई होगी फिर भी अगर कोई डाउट रह जाए तो आप comment section में जरूर पूछ ले तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुँचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल पे नए है तो चैनल को जरू से सब्सक्राइब करें क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट प्यूएक्यू का कॉंसेट के साथ